मराठा क्षत्रिय सरदार प्रतापराव गुर्जर यह मराठा साम्राज्य के तृतीय सेनापति थे। इनका असली नाम कुंडतोजी गुर्जर था। क्षत्रपति शिवाजी महाराज जी की ओर से इनको प्रताप राव नाम की पदवी मिली थी, जो सत्रहवीं सदी के भारतवर्ष की सबसे सफल सेना थी। प्रताप राव गुर्जर की मिर्जा जयसिंह के विरुद्ध युद्ध में अपनी वीरता की पावती में वीर शिवाजी महाराज द्वारा वीर बहादुर नाम दिया गया था इनको। उन्होंने उनके राजा के विश्राम और अपने सैनिकों के प्रति वफादारी का आनंद लिया, जो एक प्रतिभाशाली और साहसी व्यक्तित्व के धनी थे। उन्होंने शैलहर की प्रसिद्धि लड़ाई में एक बड़ी मुगल सेना को पराजित किया। शैलहर मुगल और मराठों के बीच एक बड़ी लड़ाई है और पहली बार बड़े स्तर पर खुले मैदान में दोनों के बीच लड़ाई हुई थी। शैलहर पर मराठों की जीत की तुलना में एक की तुलना में मुगलों ने अपने सैन्य कौशल में एक निश्चित मोड़ के रूप में देखा जाता है। प्रताप राव गुर्जर की बड़ी कमी उनका आवेगी और भावुक स्वभाव था। कुछ महीने सोलह में राजा शिवाजी के राज्याभिषेक से पहले प्रताप राव गुर्जर आदिलशाही जनरल बहलोल खान के नेतृत्व में हमलावर बल के साथ सौदा करने के लिए भेजा गया था। मराठा सेना निसारी जगह पर बहलोल खान के शिविर को घेर लिया। प्रताप राव की सेना ने बहलोल खान को पराजित किया। बहलोल खान प्रताप राव गुर्जर के पैरों में गिरकर अपनी मुक्ति की प्रार्थना करने लगा और फिर से राजा शिवाजी के प्रदेशों पर आक्रमण नहीं करने का वादा किया। प्रताप राव गुर्जर की बड़ी कमजोरी उनका भावुक स्वभाव था। उन्होंने खान को चेतावनी देकर छोड़ दिया। चेतावनी के पश्चात अपनी मुक्ति के कुछ दिन बाद ही बहलोल खान ने एक ताज़ा आक्रमण की तैयारी प्रारंभ कर दी। जब छत्रपति शिवाजी महाराज ने प्रताप राव गुर्जर के निर्णय के बारे में सुना तो वे नाराज हो गए और क्रोध में प्रताप राव गुर्जर को एक पत्र लिखा। प्रताप राव गुर्जर को अपनी गलती का अनुभव हुआ और फिर उन्होंने बहलोल खान को किसी भी कीमत पर पकड़ने का निश्चय किया। 24 फरवरी उन्नीस सौ चौहत्तर शिवरात्रि का दिन था। प्रताप राव गुर्जर को खबर मिली कि बहलोल खान पास ही में डेरा डाले हुए हैं। प्रताप राव गुर्जर ने कोल्हापुर के पास निसार में बहलोल खान के विरुद्ध एक योजना बनाने का निर्णय किया। लगभग बीस हजार सैनिकों के साथ बहलोल खान और बारह हजार सैनिकों के साथ प्रताप राव गुर्जर थे।
बारह हजार सैनिकों के साथ प्रताप राव गुर्जर का लड़ने का निर्णय आत्महत्या करने से कम नहीं था, लेकिन वो शिवाजी महाराज के क्रोध में लिखे गए एक पत्र और उनकी नाराजगी से चिंता में थे। अपनी घुड़सवार सेना से पूछे बिना वो अकेले चल दिए। निश्चित मौत के लिए अपने नेता के सिर को देखकर छह अन्य मराठा सरदारों ने दुश्मनों के शिविर पर आक्रमण कर दिया। यह एक आवेगीय निर्णय था और प्रताप राव गुर्जर की मौत मराठों के लिए एक बड़ा नुकसान था। आनंद राव और हंसाजी मोहिते सेना को सुरक्षित जगहों पर ले जाने में सफल रहे। शिवाजी महाराज ने आनंद राव और हम्बीराव मोहिते के नेतृत्व में बहलोल खान को बुरी तरह हराकर उस क्षेत्र पर आधिपत्य स्थापित कर लिया और प्रताप राव गुर्जर की मौत का बदला लिया। हम्बीराव मोहिते मराठा बल के नए सरनोबत यानी कि कमांडर इन चीफ बनाए गए। शिवाजी को प्रताप राव गुर्जर की मौत का समाचार सुनकर गहरा दुख पहुंचा। उन्होंने अपने दूसरे बेटे राजकुमार राजा राम का विवाह प्रताप राव गुर्जर की बेटी के साथ कर दिया, जो बाद में मराठा राज्य की महारानी बनी, महारानी जानकी बाई। हमारा देश मराठा सरदार प्रताप राव गुर्जर की वीरता को सदैव याद रखेगा।